दोस्तों, आज हम gtl infra और ttml को साथ में डिस्कस करने वाले हैं। ये दो ऐसे पेनी स्टॉक हैं जिसमें लोगों ने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और अब लगातार गिरावट हो रही है। लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। स्टॉक ttml तो बहुत नीचे आ गया, अब जिस तरह से गिरावट हो रही है उससे लोगों को बहुत ज़बरदस्त लॉस भी हो गया। तो क्या आगे तेज़ी बनने वाली है या फिर इसमें और गिरावट होगी? क्या करना चाहिए आगे? क्या इस समय में लॉस बुक करके निकल जाना चाहिए या फिर इस समय डिप में खरीदारी का मौका तलाशना चाहिए? तो बहुत सारी बातें जिसको इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। ये जो गिरावट का दौर है कहाँ पे जाके थमेगा और आगे क्या संभावना बनेगी बाजार की, क्योंकि गिरावट जो है वो हर तरफ है। पेनी स्टॉक में तो ज़बरदस्त गिरावट है, स्मॉल कैप की पिटाई बहुत ज़बरदस्त हो रही है, जो बड़े शेयर है वो भी काफ़ी नीचे आए। अब एक तरह से जो देखें तो माहौल बिगड़ा हुआ है और इसके पीछे सबसे बड़ी वजह है चाइना में फैला हुआ कोरोना। आप देख सकते हो वहाँ पे हालत बहुत ज़्यादा बेकाबू हो गए, लोगों को मेडिसिन नहीं मिल पा रही है, नहीं हॉस्पिटल में जगह मिल पा रही है और आप समझ सकते हो कि बहुत ही ज़बरदस्त व्यवस्था ख़राब हो चुकी है वहाँ पे। और जिस तरह से आप देखें तो वहाँ का जो सिस्टम पूरा डगमगा गया है, इस समय लोगों को समझ में नहीं आया क्या किया जाए। जितनी डेथ हो रही है उनकी अंतिम संस्कार नहीं हो पा रहे, वहाँ पे वेटिंग चल रही है और इसीलिए एक बहुत बड़ा डर यहाँ पर भी आने लगा है कि क्या फिर से वही हाल होंगे जो हमारे सेकेंड वेव में हुए थे, जब यहाँ पे हम देख सकते हो कि डेल्टा ने यहाँ पे बहुत ही ज़बरदस्त रौद्र रूप धारण किया था, वहाँ पर भी यही हालत है इस समय। और इसी वजह से देखें तो सरकार ने जो थोड़े से कदम उठाए इसकी वजह से भी माहौल थोड़ा सा बिगड़ा है। लोगों को लग रहा है कि फिर से क्या लॉकडाउन लगेंगे, इन सारी बातों ने सेंटिमेंट बिगाड़ा है। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि इस समय वो सिचुएशन नहीं है। सबसे बड़ी बात तो ये है कि चाइना और हमारी जो है इस समय पूरी सिचुएशन अलग है। हमारे यहाँ पे देख सकते हो कि जो वैक्सीनेशन है वो लगभग पूरा हो चुका है, 95% लोगों ने डबल वैक्सीन ले लिया। इसके अलावा 20% लोगों को यहाँ पे प्रिकॉशन डोज भी लग चुका है। और इसके अलावा सबसे जो बड़ी बात है वो ये है कि ऑलरेडी जब डेल्टा और ओमिक्रॉन के समय लोग इन्फेक्टेड हो चुके तो उनके अंदर एक हर्ड इम्यूनिटी भी बन चुकी है। तो ऐसे में अब अगर ये वेरिएंट आ भी जाता है तो उसका इफेक्ट देखने को इतना नहीं मिलेगा और इसीलिए डरने की बात नहीं है। फिर भी यहाँ पे रिटेल इन्वेस्टर काफ़ी ज़्यादा पैनिक कर चुके हैं और रिटेल इन्वेस्टर की तरफ से ही यहाँ पे बिकवाली हो रही है। तो अब आगे क्या संभावना बनी है? सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो फ्राइडे को आप देख सकते हो बीएसई सेंसेक्स 59,845 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहां पे हमने 980 पॉइंट की बड़ी गिरावट देखी, यानी 1.61% गिरा बीएसई सेंसेक्स। अब इस गिरावट के पीछे ये भी वजह थी कि ग्लोबल बाजार में भी बहुत ज़बरदस्त गिरावट हुई थी और इसके बाद में जब बाजार हमारा खुला तो गिरावट के साथ ही खुला और लगातार दबाव बनता रहा। अब ये गिरावट का आलम यह है कि ऊपर के लेवल से दिसंबर में जब यहाँ पे अपना बाजार ने जो ऑल टाइम हाई बनाई उसके बाद में लगभग 3000 पॉइंट से बड़ी गिरावट हो चुकी है और ऐसे में सारे स्टॉक नीचे आते ही है। अब ये आप समझ ही सकते हो कि कल जो गिरावट हुई थी वो सभी जगह पे थी, स्पेशली स्मॉल कैप में बहुत ही ज़बरदस्त पिटाई हुई है। आप देख सकते हो निफ्टी स्मॉल कैप 100 4.72% गिरा और निफ्टी स्मॉल कैप 50 4.66% गिरा। तो ये तो आप समझ ही सकते हो कि स्मॉल कैप में जिस तरह गिरावट हुई है तो ये स्टॉक अछूते नहीं रहेंगे, यहाँ पर भी गिरावट तो होगी होगी।
gtl infra की बात करें तो क्लोजिंग 1.20 पर रही है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे लोअर सर्किट नहीं लगा, क्योंकि लोअर सर्किट 1.15 का था। तो ये एक तरह से देखें तो इस डिप में खरीदारी की जा रही है लोगों की तरफ से, ये एक तरह से पॉजिटिव सिग्नल है, क्योंकि इतनी भयंकर गिरावट, चारों बाजू त्राही त्राही मची है, स्मॉल कैप में ज़बरदस्त पिटाई हो रही है, उसके बावजूद भी लोअर सर्किट नहीं लगना एक बड़ी पॉजिटिव सिग्नल की तरह हम देखते हैं। आप देख सकते हो पिछले एक साल में स्टॉक के अंदर हमने करीब 33% की गिरावट देखी है, लेकिन सिक्स मंथ के हिसाब से यहाँ पे कोई भी अपडाउन नहीं है, क्योंकि सिक्स मंथ पहले भी इसकी 1.20 के आसपास प्राइस थी। अब वन मंथ के हिसाब से देखें तो स्टॉक में मात्र फोर परसेंट की गिरावट है और फाइव डेज़ के हिसाब से सेवन परसेंट की गिरावट। तो ये तो आप समझ ही सकते हो कि ये स्टॉक लगभग इतनी बड़ी गिरावट के बावजूद वहीं पर है जहाँ पे पहले था, तो इसमें कोई बड़ी गिरावट नहीं हुआ है, यानी लोगों का लॉस एक तरह से देखें तो यहाँ पे तो बचा हुआ है। अब gtl infra की बात करें तो ये इसके पास ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड टावर्स का एक बड़ा नेटवर्क है और 22 टेलीकॉम सर्कल में कंपनी काम करती है। यह इंडिपेंडेंट और न्यूट्रल टेलीकॉम कंपनी है जो सबको सेवाएं प्रदान करती है, चाहे एयरटेल हो या फिर वोडाफोन आइडिया हो या बीएसएनएल हो, जियो हो, सबके लिए ये सर्विस प्रोवाइड करती है और इसीलिए इसका बिजनेस अच्छा है, यूनिक है। लेकिन फिर भी कंपनी काफ़ी समय से बड़े लॉस में है। लेकिन यहाँ पे जो एक रिपोर्ट निकल के आ रही है, इसमें आप देखो इसके जो टॉप टेन शेयर होल्डर है उनके पास 52% शेयर है कंपनी के। ये सबसे बड़ी बात है, यानी जो बड़े इन्वेस्टर इन्होंने काफ़ी ज़बरदस्त इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, चाहे भले ही प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पे काफ़ी कम हो थ्री परसेंट के आसपास, लेकिन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने यहाँ पे जम के खरीदारी की हुई है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो बड़े इन्वेस्टर है इसमें जिसने निवेश किया हुआ है, जिसमें आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे Union Asset Management Company Private Limited की इसमें 12% की ज़बरदस्त बड़ी होल्डिंग है। इसके अलावा देखें तो Central Bank of India Asset Management ARM की जो सेकंड लार्जेस्ट होल्डिंग है, जिनकी 7.4% की होल्डिंग है। इसके अलावा Bank of Baroda Asset Management ARM holds की 5.7% की होल्डिंग है। तो ये आप समझ ही सकते हो कि काफ़ी बड़ी बड़ी होल्डिंग लेके रखी हुई है यहाँ पे। तो ये जो बड़े फंड हाउस है इन्होंने यहाँ पे निवेश अच्छा खासा किया हुआ है, जिससे ये बात समझ सकते हैं कि आने वाले समय यहाँ पे कुछ पॉजिटिव संभावना तो बनी सकती है। अब दूसरी तरफ एक बड़ी जीत इनको मिली जब इनको एनसीएलटी के तहत जब खींचा गया तो यहाँ पे कोर्ट में उनकी जो ये पिटीशन थी उसको डिसमिस किया गया और इसके पीछे कहा गया कि पिछले कुछ सालों का अगर ट्रैक रिकॉर्ड देखें तो जीटीएल ईमानदारी से अपने लेंडर्स का जो भी बकाया है वो चुका रहे। उन्होंने करीब sixteen thousand nine hundred fifteen के बीच की जो रकम थी वो 2011 से लेकर 2018 के बीच में चुकाई है। इसका मतलब यह है कि वो ईमानदारी से पैसे चुका रहे सबके। इसके अलावा अगर देखें तो इस समय जो कंपनी है वो अच्छा खासा रिवेन्यू जनरेट कर रही है, यानी पर मंथ 120 करोड़ रुपीज़ का रिवेन्यू भी जनरेट कर रही है, यानी कंपनी का कारोबार भी बिल्कुल पटरी पे है। तो ऐसे में यहाँ पे कंपनी को बैंक्रप्सी के तहत कार्रवाई करने की क्या संभावना है। इसकी तरफ दूसरी तरफ देखें तो कंपनी को काफ़ी ज़्यादा पैसे लेना है कंपनियों से, तो इनके पास ये फिलहाल कंपनी का भी काफ़ी ज़्यादा कर्ज है, यानी समझ सकते हो कि thirteen thousand three hundred ninety three crore का बड़ा रकम तो उनको एयरसेल से वसूल करना है। इसके अलावा अगर आप देखें तो दूसरा इनका और काफ़ी ज़्यादा पे रिकवरी उनको करनी है। जैसे इसमें आप देख सकते हो 49.84 करोड़ का है, टाटा टेली सर्विस से वसूल करना है, 20 करोड़ की रकम एटीसी से और 351 करोड़ की रकम बीएसएनएल से लेनी है। तो इस तरह से देखें तो ये कंपनी भी बहुत सारा कर्ज दूसरा जो है उनको वसूल करना है। तो इसलिए आने वाले समय ऐसी कोई संभावना नहीं बनती है कि इसको एनसीडी के इसके खींचा जाए। तो कुल मिला के एक तरह से राहत मिली है। और दूसरी एक और अच्छी बात यह रही कि इनके रिवेन्यू में बढ़ोतरी हो रही है। आप देख सकते हो इनका रिवेन्यू सितंबर में 364.77 करोड़ रुपीस के आसपास रहा, जहाँ पे 0.27% की ईयर ऑन बेसिस पे रिकवरी देखने को मिली, यानी बढ़त देखने को मिली। लेकिन अभी फिलहाल कंपनी को लॉस है करीब 317 करोड़ रुपीज़ का और वहाँ पे 53.52% की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। नेट प्रॉफिट मार्जिन 87.13% है, जहाँ पे 53% की ईयर ऑन बेसिस पे गिरावट देखने को मिली। तो कंपनी की प्रॉफिट में कमी है लेकिन रेवेन्यू बढ़ रहा है, तो कुछ सब आने वाले समय में यहाँ पे पॉजिटिव संभावना बन सकती है। अब यहाँ पे जो एक अच्छी बात है कि कंपनी अपनी लाइबिलिटीज़ को लगातार कम कर रही है। आप ये देख ही सकते हो कि इनकी लाइबिलिटीज़ 2017 में तो काफ़ी कम थी, 876 करोड़ रुपीज़ के आसपास थी, यानी कंपनी की सेहत काफ़ी ज़्यादा अच्छी थी। लेकिन 2018 में देख सकते हो इनकी लाइबिलिटी 8752 करोड़ रुपीज़ के आसपास पहुंच गई, जो 2019 में घट के 7566 करोड़ रुपीज़ के आसपास आ गई और 2020 में घट के 7430 करोड़ रुपीज़ के आसपास, 2021 में ये और कम हुई 6447 करोड़ रुपीज़ के आसपास और 2022 में कंपनी ने अपनी लाइबिलिटीज और कम कर ली 5555 करोड़ रुपीज़, जो 2022 में घट के 5235 करोड़ रुपीज़ तक आ गई है। तो ये आप देख सकते हो पिछले कई सालों से लगातार कंपनी अपनी जो भी देनदारी है उसको चुका रही है। तो ये एक बड़ी पॉजिटिव एक, एक तरह से सिग्नल है जो इशारा करे कि आने वाले समय यहाँ पे कुछ पॉजिटिव संभावना जरूर बन सकती है। यहाँ पे जो सबसे बड़ी वीकनेस है वो है प्रमोटर की होल्डिंग, जो मात्र 3.33% की है। लेकिन एफआई ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया 0.14% किया है और डीआई की भी यहाँ पे ज़बरदस्त होल्डिंग है, 46.34% की होल्डिंग। हमने देखा है कि कुछ बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने यहाँ पे जम के खरीदारी की है। जनरल पब्लिक के पास 50.20% की होल्डिंग है। तो ऐसे में ये गिरावट का आपको फायदा उठा के थोड़ा सा निवेश तो कर लेना चाहिए, क्योंकि इस गिरावट में इसने साबित किया कि इतनी बड़ी गिरावट यहाँ पे नहीं हुई है। तो जैसे पॉजिटिव माहौल बनेगा तो शॉर्ट टर्म में इसमें पैसा कमाया जा सकता है। वैसे लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इसमें न करें क्योंकि कंपनी फंडामेंटली काफ़ी ज़्यादा वीक है। अब हम चलते हैं ttml की तरफ। 82.95 पर स्टॉक आ चुका है, 5% का लोअर सर्किट लगा है। आप देख सकते हो स्टॉक ज़बरदस्त वीकनेस जारी है यहाँ पे और पिटाई ज़बरदस्त हो रही है। लेकिन ये समझ सकते हो कि कोविड काल में स्टॉक की प्राइस वन रुपीज़ के आसपास थी, वहाँ से ये 300 तक चला गया है। और काफ़ी लोग हैं जो कह रहे हैं कि फिर से वन रुपीज़ तक आएगा, तो ऐसी अब संभावना नहीं है क्योंकि कंपनी ने अपने बिजनेस को बदल दिया है। पहले कंपनी का टेलीकॉम का बिजनेस था जो काफ़ी ज़्यादा लॉस में था, उसको इन्होंने एयरटेल को बेच दिया। अब कंपनी स्मार्ट इंटरनेट की सर्विस प्रोवाइड करती है और काफ़ी शानदार बिजनेस है। तो कंपनी धीरे धीरे अपने लॉस को भी कम कर रही है। तो आने वाले समय इसकी प्राइस जरूर नीचे आएगी, लेकिन इतनी नीचे नहीं आएगी। डिप में इसको खरीदारी जरूर आपको करनी चाहिए। आप ये देख ही सकते हो कि स्टॉक काफ़ी ज़्यादा गिरा है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये कंपनी की जो जो क्लाइंट लिस्ट है उसमें बड़ी बड़ी कंपनियां शामिल है जिनको ये स्मार्ट इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करती है। इंडिया की बड़ी बड़ी कॉरपोरेट हाउस हो, चाहे बड़े हॉस्पिटल्स हो, चाहे कॉलेज हो, यूनिवर्सिटी हो या एनजीओ हो, इस तरह के जितने बड़े कॉरपोरेट ऑफिस हैं उन सबको smart internet service company provide करती है। तो बिजनेस लगातार बढ़ रहा है और इस समय जब काफ़ी स्टॉक नीचे गिरा है तो इस गिरावट का फ़ायदा उठा के निवेश किया जा सकता है। लेकिन जब तक रिटेल इन्वेस्टर की पैनिक सेलिंग बंद नहीं होगी तब तक बाजार में गिरावट का दौर जारी रह सकता है, क्योंकि हमने देखा है कि फ्राइडे के दिन डीआई ने गिरते बाजार में जम के खरीदारी की है, उनकी तरफ से काफ़ी अच्छी खरीदारी हुई है और एफआई ने भी बिकवाली बहुत लिमिटेड की है। इससे एक बात तो समझ में आई कि जो बाजार गिरा उसके पीछे जवाबदार है रिटेल इन्वेस्टर, जो कोरोना की वजह से डर गए और ऐसे में आने वाले समय बाजार फिर से संभल सकता है। तो आप वेट करें बाजार के संभलने का, और जैसे ही बाजार फिर से तेज़ी से ऊपर बढ़ने लगे आपको ttml में निवेश करना चाहिए। यह एक वाकई में बड़ा मल्टीबैगर जो आने वाले समय आपको मालामाल कर सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा गिरावट हो चुकी है, लोगों को लॉस भी काफ़ी हुआ। कई लोग हैं जो इसमें दो सौ ढाई सौ के ऊपर फंसे हुए, उनको इस समय बहुत ज़बरदस्त लॉस हो गया है। आप ये देख ही सकते हो कि इसका जो मार्केट कैप जो सिक्सटीन थाउजेंड करोड़ के आसपास गया, यानी ज़बरदस्त मार्केट कैप में गिरावट हुई है। और पूरे साल में अगर देखें तो ये ईयर टू डेट के हिसाब से सिक्सटी वन परसेंट की इसमें गिरावट हुई है और साल भर में फोर्टी एट परसेंट स्टॉक नीचे आ चुका है। जिसने भी वन लाख का निवेश किया होगा फिलहाल उसका जो निवेश है घट के थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास आ गया है, यानी ज़बरदस्त गिरावट हुई है, काफ़ी ज़्यादा लोगों को लॉस भी हुआ है। लेकिन अब आने वाले समय इसमें पॉजिटिव संभावना बन सकती है, तो फिर इस समय लॉस बुक ना करें। आप ये देख ही सकते हो कि कंपनी ने अपने रिजल्ट में काफ़ी दमदार आंकड़े दिखाए। इनका रेवेन्यू 279 करोड़ के आसपास रहा है सितंबर में, जहाँ पे 2.84% की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें बढ़त देखने को मिली। नेट इनकम 292 करोड़ का निगेटिव था, जहाँ पे 6.65% की ईयर ऑन बेसिस पे रिकवरी देखने को मिली। Net profit margin minus one hundred four percent के आसपास है, जहाँ पे 9.23% की ईयर ऑन बेसिस पे रिकवरी देखने को मिली। तो ओवरऑल आप देख सकते हो कि लॉस में कमी आ रही है, जिससे हमें समझ में आ रहा है कि आने वाले समय में कंपनी कमाल कर सकती है। दूसरी तरफ अगर देखें तो कंपनी अपनी लाइबिलिटीज़ को लगातार कम कर रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनकी लाइबिलिटी जो 2019 में बढ़ के 4531 करोड़ के आसपास पहुंच गई थी, 2020 में घट के 1714 करोड़ के आसपास आ गई, 2021 में 1509 करोड़ के आसपास और 2022 में कंपनी ने 1365 करोड़ की अपनी लाइबिलिटीज रखी है, जो 2022 में कम होके सीधा 1295 करोड़ के आसपास आ गई है। तो ये आप देख ही सकते हो कि कंपनी लगातार अपनी देनदारियाँ क्लियर कर रही है। एक तरह से देखें तो ये लाइबिलिटी जिस तरह से कम हो रही है, ये एक पॉजिटिव ट्रिगर है और जो इशारा कर रहा है कि आने वाले समय डेफिनेटली यहाँ पे कुछ अच्छा हो सकता है। दूसरी तरफ देखें तो कंपनी के सेल्स और प्रॉफिट के जो आंकड़े निगेटिव थे वो पॉजिटिव बन चुके हैं। आप देख सकते हो टेन ईयर के हिसाब से इनका सेल्स माइनस एट परसेंट था, फाइव ईयर के हिसाब से minus seventeen percent, three year के हिसाब से भी माइनस फाइव परसेंट था, लेकिन इस T T M two percent positive हो चुका है। तो कंपनी का सेल्स फिर से पॉजिटिव हो चुका है, जो पिछले कई सालों से निगेटिव था।
इसके अलावा प्रॉफिट ग्रोथ को देखें तो फाइव ईयर के हिसाब से टू परसेंट पॉजिटिव था, लेकिन थ्री ईयर के हिसाब से माइनस सेवन परसेंट इस टी वो फोर परसेंट पॉजिटिव है। तो सेल्स और प्रॉफिट दोनों ही आंकड़े पॉजिटिव बन चुके हैं, जो इशारा कर रहे हैं कि आने वाले समय यहाँ पे एक शानदार तेजी आ सकती है। तो फिलहाल आपको इसमें वेट करना है, जैसे बाजार सेटल हो इसमें निवेश जरूर करें, ये आने वाले समय आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बारे ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.